Hello Friends, Meesho अपने सेलर्स के लिए दो ऐसे बड़े अपडेट्स लेके आ गया है जिसको जानने के बाद जितने भी लोग Meesho पे सेल करते हैं उनका कॉन्फिडेंस और ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा और वो अब Meesho पे और अच्छे से सेल कर पाएंगे। क्योंकि काफ़ी दिनों से आप सबकी डिमांड रहती थी कि Meesho पे कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं। वैसे मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो शूट करके आपको बताया भी था कि Meesho कुछ बड़े अपडेट्स लेके आने वाला है और कुछ अपडेट्स अभी आगे और भी आने वाले हैं। तो जितने लोग Meesho पे सेल करते हैं वो फ्रस्ट्रेट ना हो, क्योंकि Meesho मार्केट में नया है और उसको मार्केट को समझने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, इसीलिए वो अपने सेलर्स से जो है फीडबैक सबमिट करवा रहे हैं। बहुत सारे सर्वे उन्होंने सेलर्स को दिए जो भर के उनको वापस करने थे, सर्वे को फिल करा रहे हैं, जिससे ये पता लगे कि एक्चुअल में सेलर्स क्या चाहते हैं, कस्टमर्स क्या चाहते हैं और एक बीच का रास्ता निकल पाए। तो इसी की कड़ी में Meesho ने अपने सारे सेलर्स को खुश किया है और दो बड़े अपडेट दिए हैं। तो चलिए इन अपडेट्स के बारे में जानते हैं और जानते हैं कि ये कब से लागू हो जाएंगे। बात करते हैं पहले बड़े अपडेट की, तो वो ये है कि जो आपका पैसा 15 दिन तक होल्ड रहता था ऑर्डर डिलीवर्ड होने के बाद, अब वो सिर्फ 7 दिन होल्ड रखा जाएगा। मतलब ऑर्डर डिलीवर्ड होने के बाद आठवें दिन पैसा आपके अकाउंट में रिलीज कर दिया जाएगा। मतलब सीधा 15 दिन से आपकी जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट है वो 7 दिन तक आ जाएगी, जैसे amazon में होता है। तो एक तरीके से अब आपका जो पेमेंट है वो जल्दी क्लियर होगा। और उसके बाद बहुत सारे सेलर्स की शिकायत रहती थी कि Meesho में पेनाल्टी लग जाती है, Meesho गलत पेनाल्टी इंपोज करता है। तो फिलहाल Meesho ने अब पेनाल्टी का सिस्टम खत्म कर दिया है, अब आपको कोई पेनाल्टी नहीं देनी पड़ेगी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आपने गलत वेट इंटर किया है या आप कोरियर चार्जेस में चोरी कर रहे हैं और अगर आप पकड़े गए तो आपसे पैसा वसूल किया जाएगा। मतलब अगर आप गलत काम करेंगे तो फंसेंगे ज़रूर, इसीलिए वो आपको नहीं करना है। फिलहाल अब कोई वैसे पेनाल्टी आपके ऊपर चार्ज नहीं की जाएगी। ये दोनों ही बड़े अपडेट 4 मार्च 2022 से एप्लीकेबल हो जाएंगे। मतलब कुल मिलाकर के 4 मार्च के बाद ये सारी चीज़ें इंप्लीमेंट होने वाली है, जिससे जो Meesho सेलर हैं उनको और ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो जितने लोगों ने फ्रस्ट्रेट होकर के Meesho पे अपना अकाउंट बंद कर लिया, शायद आगे उनको और पछताना पड़े। इसीलिए मैं पहले भी कहता रहा कि आपको Meesho पे अकाउंट बंद नहीं करना चाहिए था, अगर आप नहीं सेल करना चाह रहे हैं तो आप अपने प्रोडक्ट्स को पॉज कर सकते थे, उनको बंद कर सकते थे कुछ समय के लिए, और जब आपका मन करे सेल करने का तो आप उन प्रोडक्ट्स को रिज्यूम कर सकते थे। बट बहुत सारे सेलर्स ने Meesho से उनके अकाउंट बंद करने की अपील की और उनका पैसा क्लियर करने की अपील की, जिसकी वजह से Meesho ने उनका अकाउंट बंद किया और उनका पैसा उनको वापस किया। तो शायद वो ऐसे सेलर दोबारा Meesho में इनरोल ना कर पाएँ उस जीएसटी से, या उनको प्रॉब्लम आए। इसीलिए Meesho सेलर को पेशेंस की ज़रूरत है, क्योंकि Meesho लगातार अपने आप को इंप्रूव कर रहा है और मार्केट में अच्छा काम कर रहा है। आगे चल के हो सकता है कि जो आपके कोरियर्स पिकअप या रिटर्न की प्रॉब्लम है वो और रिजॉल्व हो जाए, क्योंकि अभी भी Meesho ने बहुत सारा इंप्रूवमेंट किया है अपने कोरियर पिकअप्स एंड डिलीवरी में। अब अगर आपका ऑर्डर पिकअप नहीं होता है तो जो रिस्पेक्टिव कोरियर है, चाहे वो डिलीवरी हो, एक्सप्रेस बीस हो, जो भी हैं, वो उनके सुपरवाइजर आपको फ़ोन करते हैं और रिकन्फर्म करते हैं कि क्या आपका पिकअप रेडी नहीं था या हमारा डिलीवरी बॉय वहां पे गया नहीं था और उसने मशीन में गलत पंचिंग कर दी है, जिससे क्रॉस वेरिफिकेशन हो जाता है और जितने भी पिकअप बॉय या डिलीवरी बॉय रूट पे रहते हैं उनके ऊपर एक प्रेशर आ जाता है कि भाई हमको एक ऑर्डर हो या सौ ऑर्डर हो, हमको लोकेशन पे जाके उनको पिकअप करना है या कहीं से कोई जुगाड़ लगा के पिकअप करना है, किसी दूसरे कोरियर से पिकअप करवाना है, वो सारा काम वो मैनेज कर लेते हैं। तो इस तरीके से Meesho सेलर अभी और ग्रो करेंगे। और अगर आप Meesho पे सेल कर रहे हैं और आपके प्रोडक्ट्स लाइफस्टाइल है, होम कैटेगरी के हैं, फैशन कैटेगरी के हैं, तो आप और ज़्यादा बूम करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching.